दोस्तों आज फिर से मैं राहू और केटू की बात करने वाली हूँ आप सबी से 31 अप्टूबर 2023 को राहू और केटू ने टांजिट कर लिया है अब ये डेर्ट साल के लिए रिजर्स देने वाले हैं आप लोगों को फिल हो चुका होगा इंटर्नली की हां कुछ चीजें बदल रही है इस पेशली मेंटल लेवल के दरे बात करती हूँ तो आप की फिल इस इंटर्नली क्योंकि राहू और केटू दौनों ही चंदर्मा के साउथ नौड और नौड नौड है चंदर्मा हमारे मन कारक है मेंटल लेवल कारक है इसलिए आपको मेंटली ही यह चीज फील होगी कि सम्टिंग इस चेंज कुछ बदल रहा है बदलने की कोशिच में है पहले वाले चीजों में बदलाव आ रहा है आज राहूर केटू की बात में इसलिए करी हूँ कि मैं कि आपकेटू क्ताइस राहूर केटू वैक तो में हएक राहूर केटू अपकेट कार हूं अटिक तो posing जो फेस है या जो हमारा जो फेस है सभी का सारे जुनिया को वो सारी बॉड़ी को कंड़क करता है यानि कि वो कहता है उसके जो कमांड से है वो पूरे करती है हमारे पूरी बॉड़ी जैसे हमें फूड चाहिए तो हमारे पार दोरते हों फूड की इंतिजाम करते हैं वारी जो बॉडी है उसको पुरा कंडेक कुर्ण करता है हमारा दिमाग, हमारा यह चल रहा है, ठीक है, उसी तरह से राहू की जो विशेज है वो कंपीट करता है केतू, मैंने का एक ही चीज है, केतू कोई डिजायर निये, कोई विशेज निये, इसलिए केतू, डिटेश्मे कारक होता है, मेटरलिस्ट्रिक चीज का कारक होता है, हर उस चीज का कारक होता है, जो कि उसको चाहिए, चाहते हैं, हर चीज चाहिए उसको, राहू की जाब पिक अभी देखें कि गूगल है, पहले भी बात कही थी, तो आप उनका राहू देव जो है, उनका फेस बताया ग विलाड़ ना को है तो यहां डेटा नसे कि को धाने के कब सकते हैं अलugenग निया उन्म पॉरी जैसाइक कि अए मारी पुर्य बॉरी बॉड़ी ग्यायों उसके पार जाती है युज आत मैं परकतो हैं तो जो बद पैसे वाला इन्जान बनना यहां आगया तो पुरी बौड़ी पैसे कमाने माने भलग जाएगी। उसी तरह से राओ की कमांड को कम्पील करता है के तू गार्ण है आज पूरी वेडिमें वीडियो पता वाली कि आपके नटल चार्ट रहे हैं प्रमाने प्रवनेट इस्थ है नटल चार्ट इस वक्त म्योग हो सबस्क्राइब बय सकते हैं यह जम्मक्ति एट का मीं कि आहते जर्फ और गार्ण के तो आपकी changes आते हैं, क्या effect डालते हैं, उसके अलवा, current वाले year है, उसको भी आप करके देख सकते हैं, ठीक है, तो this is the very different thing, कि दौनों एक है, और दौनों ही एक दूसरे को support कर रहे हैं, राहों को पूरा support करते हैं Ketu, कैसे करते हैं, और क्या results आते हैं, और उसका क्या effect बढ़ता ह हैं हमारे पुरी life में, वो सारी बात आज में करने वाली हूँ, सबसे में बात करते हूँ है, Aries वालों की, Aries के लिए, अभी की जो इस्तिती है, वो है कि आपके राहू जो है, प्रेल्टा हूस में transit कर रहे हैं, और केतू आपके 6 हूस में transit कर रहे हैं, Aries वालों की बात कर प्रेल्टान ओर में, का रमस में, वे और के WAS जीत, वे बात पता में आंका हूँ है…. अब हूँ है, गल्टान आप सिद्ना मेंगा है कि सब्चू दोंता ही, Aries क्वे डेल्टान चाइब beefihar की भात क्योंस बात बातively क्यों रहे हैं, ए आपको रहू कितने में प्रेल्टान स abroad, foreign, अलग चीज़ें, जो हमाई होटीन चीज़ें हैं, उनसे अलग, रहोट की डिजार्स क्या है, मुझे फॉरण जाना है, फॉरण का चीज़ लगाना है, मुझे बहुत सारा ऐसे लोगों से मित्रता करने हैं, जो इसे बहुत सारा खर्चा करना है, मुझे एक्सपेंस करने हैं, उसके अलवा, मुझे एडिक्शन पालना है, 12 अंसे एडिक्शन ओसो, ऐसे लोग साथ उपना बैठना है, जो इडिक्शन करते हूं, नया एडिक्शन पालना है, मुझे बहुत सारा खर्चा करना है, बहुत सारी शॉपिंग करनी है, उसके अलव Ketu is in the six house. Ketu क्या कर रहा है? वहाँ पर अपने जो प्रारब्द कर्मा है उन सब को कट कर रहा है. क्योंकि उसको सारा support system किसके लिए चाहिए? राभू के लिए. दूसरी चीज. Ketu इस समय high level पर कमा रहा है. कमाने पर ध्यान दे रहा है कि उसको पैसा कमा करके के लिए करते हैं उन सबसे सब के तुक टॉफ फील करेगा या कटॉफ करेगा बिकॉस राओं को डिफेंट कमुनिटी से डिफेंट लोग के साथ उतना बैठना है के तु कमा रहा है राओं को घर्चा कर रहा है के तु अपने घर या यहां पर रहते हैं आपका हाउस है या आ अपनी हेल्थ से लेटर कंप्रमाइज करना पड़ रहा है, 6th is your health. केतु को जलन लेना पड़र रहा है, केतु को चाहेँ वो धुष्मन मना रहा है, लेकिन राहो की विशल्ध क्यों होकी होका है, क्योंकि राहो को इस समय खड़तो करना है, पालना है एडिक्षन परना है, चाहे में हल्थ ही लीणाख साथ कि अईटरा उन squeeze, बस वो दोड़ रहा है कमा रहा है प्रारव्द कर्मा को भी कट करना पड़ रहा है because of the राहू की विशिस पूली करना है राहू को गुल्फिल करना है ठीक है रावा अर्म गेल्स उसके अलावा राहू को नेट वक्त छहींए डम्झे आप ये अपनी इपके Watch हो चैए है राजा वाली डिट चैहिंए मैं गczenieठेटे के इनवेशिटी मुझे उची करनी है लीगल इलीगल लोगों के साथ भी बैट रहा हूं, नेटवर्क है, डसनेटर, मुझे को फरक नहीं पड़ता, मुझे नेटवर्क चाहिए, कैसे भी लोगों हो बस, महापर एक किंग वाली इस्तिती चाहिए मुझे, और मनी, इलीगल इलीगल, कैसे भी तरह को I want money now, ठीक है, प्रसित नहीं पानी है, केतु ने support कैसे कर रहा है, केतु इन 5th house, केतु ignore कर रहा है, सारे लीगल, इलीगल तरीकों को, जो कि सूर्य के द्वारा या गौर्मेंट के द्वारा, या authority level के द्वारा बनाए गए है, क्योंकि 5th house is your government, सूर्य की place है वापर, उस कहला है, अपनी ज दौड़ रहा है, राहू की वजए से, कमाने के लिए, क्योंकि गेनिंग चाहिए ना, राहू को इस समय, पैसा चाहिए, तो के तु दौड़ रहा है, creativity side में रखेगा, legal-illegal side में रखेगा, काम कर रहा है, बस money matter चाहिए, क्योंकि राहू की wishes मुझे फुर्फिल कर नहीं है, इग्नॉर कर रहा है, अपने बच्चों को, सिफ्ता उसे चाहिए, इग्नॉर कर रहा है, अपने लवन्स को भी, क्योंकि इस समय राहू जो है, busy हो गया, in the network, दूसरों के साथ है, ठीक है, उसके अलावा, कहीं न कहीं, केतू इस सब बहुत अथा मेनत कर रहा है, विको उसक दोड़ा, मुझे पैसा कमा के दोड़ा, I don't think so, कि आपको legal है, illegal है, आपके father के साथ आप करनी बन रहा, आपनी जो पुरानी परंप्रा हमको तोड़ रहे है, बस आपको जॉब करनी है, ता कि मैं fulfill हो सकूँ, बात के तो जैमिनाइस वानों की, आपके राहू ट्रंसिट कर रहे हैं इस समय 10th house में, के तो ट्रंसिट कर रहा है, आपके 4th house में, राहू के डिजायर्स क्या चल रही है, कि मुझे stability चाहिए अपनी लाइफ में, मुझे particular post चाहिए, मुझे particular job चाहिए, particular business चाहिए, particular company में मुझे काम मिलना है, इसके बीचे राहू के डिजायर्स हो रही ह 10th house है, ठीक है, अब 4th house में आगे है के तू, वो डिजायर्स कैसे complete कर रहा है, 4th house is your relaxation place, आपका शान्ती वाली जगे है, जहांपर आप बहुत relaxed रहते हैं, आपका mother वाली प्लेस, आपका घर, 4th house is your, कुझे ने के एक शान्त वाली जगे हैं, जहांपर आप meditation करते हैं, मदर क इस गोदमे के से बच्चा एकनम secure रहता है, काम रहता है, हार्ट वाला प्लेस, जहांपरा बहुत कीप, काम, mental level, stress से दूर रहते हैं, बट, because of the रहु डिजायर्स के तू, अपनी जितनी ही mental level की जो चीजे है, relaxation है, या मन की शान्ती है, 4th house मन की शान्ती, उसको वो बिलकुल भंग करके, बिलकुल रहु के डिजायर्स के लिए, पूरा complete पागल हुआ पड़ा है, उसको अपने डिजल में की पावर में शक है, उसको mental level पे अथा लिवल का stress हो रहा है, because उसको अपना 10th house है, वहाँ पर रहु बैटा है, उसको उसके डिजायर्स को फुल्फिल करना है, बिलकुल काम नहीं है, काम में से एक दम बाहर है, ठीक है, mental level पे बहुत ज़दा stressed है, अपने घर पे शांती नहीं है, मदर के साथ रिलेशनिशिप अच्छा नहीं है, emotion level पे अच्छा नहीं है, design making power less है, relationship के बारे बहुत negative thoughts आ रहे है, यह सब बेकार है, because रहों की design start है, सिफ रहों के desires को complete कर रहा है, उसकी जो, image in the society, कह दूँ, या एक stability, या उसका job है, या उसका career है, उस पे संपोल रूप से केतु है, अपना पूरा level मतलब दे रहा है, इसलिए जब 4th house पे केतु होता है, इंसान बिलकुल भी शांत नहीं बैठता, बहुत mental level पे stress रहता है, अ दोड़े जा रहा है, दोड़े जा रहा है, दोड़े जा रहा है, पर राहू इस मतलब मना नहीं कर रहा है, या वो ने कि एक्तम satisfied नहीं हो रहा है, इसलिए कि अपने किस्मत पाली जगे पर, destiny place पर, spiritual place पर, राहू कह रहा है कि, अब मैं ब्लुकुल spiritual power में जा रहा हूं, मेरी किस्मत मेरा साथ देगी, मेरे spiritual power मेरा साथ देगी, किसी वे तरह के गुरू जनों में चले जाना, किसी को भी अपना गुरू बना लेना, उनका influence करना, follow करना, आख बंद करके, या फिर अपना धर्म को भी आख बंद करके करना, या दूसरा धर्म बदल लेना, राहू डिफिरंट को Community को represent करता है कि और दरन आप कर लेना, इससे क्या हो रहा है, राहू को अभी सिप चाहिए, एफर्ट नहीं करेगा क्योंकि किस्मत वाली जगे आ ले, कैसमत वाली जगे आ कि एफर्ट नहीं करते है, अपने लौजिक चालू कर देते, अपने उगदेश कि तुने अपनी सारी जो भी सरावनी लोग है उनसे कट कर लिया, फ्रेंड से कट कर लिया, लैनिंग प्रोसेस बंद कर लिया, एफर्ट्स बंद कर लिये, अपनी जो देने की एक सपोर्टर्स है, उनको बंद कर लिया, सारी कि सारी जितने भी चीज़े ते उनको कट करके वो इक भा कुछ हैं तो सिफ राहु को सपोर्ट दे रहा है। सिक उझा हुट आखे में, रक्राम की उप्रफिश के पेपवन दूई तो अगल, तो का की जाएगा, शल्म की जाएगा, तो भी राहु की वज़े से intention का नियदिeld… जहां पर हैक आउट करते हैं, फ्रेंड सबकी के साथ में, सपोर्टर्स होते हैं, सिब्लिंग होते हैं, सब से कट आफ करके, आपको सिर्फ रहो की बात मानी है, बिकॉज अफ़ रहो की डिजार से नाइं ताउस में ठीक है, ठीक है, कनेक्टिविटी विद गौर्ड, वो सही कि जले ते वो रहो का निमा लोग, ठीक है, उसके लागए एफट लेस बना जेता है इंसान को, जब नाइं ताउस में आता है, किस्मत की बारूसी चल रहा है, बहुत बार ऐसा होता है कि इस समय लोगों की जॉब्स बोज़ा चूपती है, जब थड़ा उस में केतु आता है, ठीक है, क्योंकि बगवान में रम जाते हैं, या वद किस्मत में होगा तो आजाएगा तो अज़ ड़न मैटर, यह उस वालों की बात करते हूं, आपके रहो अग्शेरम्सर कर रहे हो हुए प्रका आपके और या रेडाव होगी तो बाता है रखुती हुए, जिए में रिज़ाए में ऊतल एनवान कि अवे कर लोगों को कंट्रोल कर लो ऐसे रिसर्च करो आइसोलेट कर लेता है अपने आपको बहुत ज्यादा पावर्फिल बनाने के लिए अब बात करते हैं कि अब रहू का तुम्हा हो गया अब रहू के तुसे कह रहा है चलो दौरो मेरे लिए कि मुझे मेरी विशस कंप्लीट कर अब बात कर लोगा तो के तुम्हा जितने भी मतब फैमेली उन सबसे डिटेश्मेंट करवा देता है अइसुलेट हो गया तो अपनी मनी का भी भी इस समय करेगा इस समय विकास रावू बहुत अनाप शनाप पैसा कर्च कर रहा है उच भी चीज़ें सीख रहा है तांतरी क करता है वनीमेटर के मामने बहुत खर्चा हो रहा है फैमिली को इंगुष्ड किया जा रहा है फूट को इंगूर किया जा रहा है यार जो बेसिक जा लाइफ है उसाइज लिग शासी यत चार्णा है अपनी फैमिली के जो भी रिस्पॉंसिबिलिटीज है कि पैसा कमाना है उनके साथ बैठना है उनके साथ बेहवियर है एक बाउंडिंग है या आपका मनी मैटर्स है अपकी अप्डीज है उन सब को कट करके राहू ने गुला लिया है के तू को एथ हौस पैसा में मुझे कोई रिष्टा नाम आता नहीं है कोई ट्राइं कर आप कर रहे है सब लोग कोई फैमिली नहीं है ऐसा इंजर आपने आपको अपनी एक अगल दुनिया बना लेता है वहां पर कोजबिल करना चुरू कर देता है तो के तू इसलिए कट आफ कर रहा है इसलिए वह बहुत समझ लो या आप behavior समझ लो बहुत कटा-कटा से रहता है घर में कम मिलेगा गर में मिलेगा कि कौने मिलेगा अपको एक तब आइसलेट प्लेस पर वर्गोवालों की बात करिए वर्गोवालों की लिए राहू टांजिट कर रहा है आपके सेवंध हों के तू आपके फस्ट को उसने डिजायर बताईए के तूने कमांड की स्टार्ट कर रहा है उसका काम करने के लिए के तू अपनी डिगनिटी अपनी मेंटल लेवल सोच विचार इमेज अपना थॉट प्रोसेस और उन सब को साइड में रखके सिफ राहू की विचिस पूरी कर रहा है विकॉस िये के तू का डज्युंट खुद से यह ठाइशं के बदेश्में ऐसा इंसाशन अपने आपको ही भूल जाता है इसे लियुकर बशार लेत ऐससे रहने वàiले ले ठीकलर दल कर लाए यह मेरी मेरी इमेज़िकरा यवा अपनी इनजर ह spell में जहां आप अपनी ही एक इमिज खुद के लिए होती है ठीक है बर्ट राहू की विश्ट कहा है दोड़ो मुझे नया पार्टनर चीए चलो ढूँडो मुझे पार्टनर्स चाहिए मुझे तो आप लेकर क्या है यह मल्टिबल चाहिए एक से काम भी चलेगा मुझे मल्टिबल पार्टनर्स चीए और यह मैंने तो भी ऐसे लोग बहुत ज्यादा मतलब एक्सामेडरल अफेर्स में जाते हैं जब राहू सब्सक्राइब और केतु का सपोर्ट स्टम तो मिली रहे है कि केतु को उसने कमांड कर दिया कि आपको तो मेरी विश्ट पूरी करने है तो केतु हुआ आता है तो को से बिना सोचए सब्जे जिना विचारे नाग किये हुए वह इनसां से द रौता रहता है यो कि स्कूरा ऊ-पूरी करने के लिए तो इसले आइग तो इंसान की सोस समझ में ताला लग जाता है। एक तो बहुत रावलीन करता है। उसके अलावा किन भी लोग के साथ रेलिशिप बना लेता है। क्योंकि राहू की डिजायर्स उसको पूरी करनी है। ठीक है। राहू को चाहिए पार्टनर्स उसके अलावा। बिसनस में अगर है तो ऐसा इंसान जो होता है। वह अपने बिसनस के लिए इतना ज्यादा अपने आपको बोल जाता है। वह लोड काम करना चुरू कर लेता है। बढ कर दो के जीन साथ इसनोग हाज उसके पहला बुद है। उसी तरफ ध्यान जेता है कि मैं पैसा केसे कमाऊ। कॉमपटिशन मो अतर जाता है। अपने बिजनिस के लिए या अपने वर्क के लिए बहुत सारी लोगों को दुष्मन मना लेता। ठीक है बहुत सारी लोगों दुष्मन मना नेदा, भी लेगा। इस तरह की बहुत हरकत करता है, दुषिन बनार लेगा, बीमार हो जाएगा। केतु ने क्या किया है? केतु ने त्रवलता उसम जाकर के डेटेश्मन कर लिया। कहां पर जाकर के आइसोलेट हो जाता है वहां पर जाकर के क्योंकि उसको रहू की विश्यस पूरी करनी है, ने तो वह डिवाइन करनेक्शन हो जाएगा भगवान की तरफ या फिर वह बहुत जादा मापी जाकर यह गोता है, बतलब पावर कितम हो जाती ही प्रवलता उसमें जब केतु आता है। अगर केतु बहुत पावर्फुल पोजिशन में होता है तो लेकिन यहां पर हो रहा है कि रहूं की डिजाइट पूरी करनी है, अपनी हेल्प का ध्यानी रखेगा, केतु बिल्कुल भी प्रल्दा, आपको शर्जरी होती है, आप सर्जरी होती है, आप जा सकते हैं, अपनी यहां अपनी लाओ, इसंतरा घ्रज़ करना करेगा नापस राह है, वैराई यह कि रखेगर। भी पेटों करेगाड़रहे वह जाएँ है, इस वज़ाइसे क तो बहुत ज़्यादा कुम्परमाइस करता है 12 थीक है राहुट पर अच्छा रिजर्ट देता है नॉमली क्योंकि पैसा कमाता है लेकिन तरीका कोई सा भी हो अपने बिजन्स के लिए अपने जॉब के लिए बहुत ज़्यादा कमपटिशन इंटर जाता है मैंने दुष्य में लिता है बुग दुष्मान होते हैं यह न से इंसान के बहुत जादा और के तू कर रहा है कि तू लीगल ए लीगल किसी बीदी से सपोर्ट करने तरीकां कैसा यह हो उसको पैसा नमाना है इसलिए मसपोर्टिग राहू अब आ जैसे कि मुझे अप एक बच्चा चाहिए मेरे घर में पहले चीज तुझा दूसरी दिजार है मुझे क्रेशन में जाना है जिसी डिजार है मुझे मेरे बहुत करता है वह अपने रूटीन चीज़ों को बोल जाता है उसके अलव इस जगे पर लीगल इलीगल किसी पर तरीके से हो उसको फरक नहीं पड़ता बट वो दोस्ती और अप्रेंड्शिप बहुत फटावर करता है डेटिंग चला जाता है मंटिपल लोग सा डेटि करता है ठीक है, अब केतू क्या कर रहा है केतू 11 तह उस उस ने पने सार्य नेट्वड को कॉट अफ कर रहा है, विकशू उद्धर रहा है क्योंकि राहू सब्सक्राइब, ऑपने कमाई को क्षट खाट उफ किया थैक है। उसके अलाब उसले अपने राहू को support strong देने के वज़े से केतु अपनी gains को, money को, उन सब को cut off कर रहा है राहू क्या कर रहा है? राहू को चहिए सब kids बहुत busy हो जाता है kids के साथ में, बहुत जादा, ठीक है? उसके अलावा जिसमें बताया है कि बहुत creative हो जाता है बहुत बच्चा होना, संता होना is the biggest creation of yours in your life ठीक है? उसके अलावा love ones के साथ में, बहुत busy हो जाता है बहुत अलग अलग तरीके community से, लोगों से दोस्ती कर लेना, friendship कर लेना and Ketu is doing the there उसके अलावा इस हालत में, जब 5th house में राहू होता है और 11th house में जब Ketu होता है, तो ऐसे इंसान की, बहुत इमेज़ खराब होती है in the society Ketu 11th house में है तो वहाँ पर cut off कर रहा है आपकी इमीच को ठीक है? पिकोस बता रहू, रहू तो busy हो गया उसको तो support चाहिए उसे Ketu कमांड कर दिया कि मुझे support चाहिए मुझे को फरक नहीं पढ़ रहा, इमेज कैसी भी हो, I want that thing right मतलब नव, इस तरह की चीज़ होती है अब बात करते हूँ मैं सेंचिछी स्वामों के सेंचिछी स्वामों के लिए क्या हो रहा है? कि इस समय केटू टांसेट कर रहा है आपके 10th house में और रहू टांसर कर रहे है आपके 4th house में अभी क्या हो रहा है? 4th house में जैसे ही रहू आया है तो रहू ने कमांड दिया है के तू को कि मेरी विशेर है कि मुझे बहुत बड़ा घर चाहिए अथा बड़ा घर चाहिए लवेशली घर चाहिए 4th house और home आपका hometown आपका घर जहां आप रहने सर्णावनिंग चीज़े बड़ा बड़ा घर चाहिए बहुत महेंगी हर चीज होनी चाहिए विदेश्य सामाल लाकि आपके लगाओ हर चीज लेटेस्ट बड़ा मकाँ जिसे कहते हैं कि लिवेशली मकाँ हर चीज में है इलेक्रोनिक आइटेस्ट लाइटेस्ट होनी चाहिए हर चीज लेटेस्ट और फैशनेवल गुड़ क्वालिटी की जो की विदेश्य से लाई गई हो और जो की बहुत महेंगी हो ठीक है इस तरह की चीज इ है उसकी विश्कूरी कर रहा है के तू दोर रहा है भाग रहा है कमानी ठीक है क्योंकि पैसा तभी आएगा जबकि राहू मतलब मकान बनवाएगा तो पैसा तो चाहिए तो के तू अपने पूरा मतलब हुत है 100 परसंट दे रहा है इन यौर इन दा स्टेवलिटी सेशन से कि बात कर रहे हुए इस वाग ठीक है बहुत ज्यादा लिवहाई एवर पर वह अपने अपको कर रहा है उसके अलावा इस समय वह अपने जॉब में बिसनस में कम्पीट डूबा हुआ है विकोज उसको पैसा चाहिए जिससे की राहू की विशिस पूरी हो सके कि राहू को म समय बहुत ज्यादा मतलब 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 लागो को चाहिए असेट्स बड़ी गारी चाहिए ठीक है अब आद करती हूं कि आपके टांसर्ट कर रहा है आपके नाइंध थाहूस में तरह होता है तो ऐसा इंसान बहुत जार ट्रिप लगाता है बहुत फ्रेंड्स मनाता है अपने फ्रेंड्स साथ इतना हैंग आउट कर हनिदी करनके हम थाइं कि लोग साथ दोस्ती कर लेता है इस पीना थाई उसक्रीन अपन से ए्धर वह बेहुत कर लेता है इससे लोग पाल लीता है यह एसे ढूंग साहत में इस अग्रुप्ष में चला जाता है चुब् लग देस से ंंसे बहुत अ बिजी रहना अब केतू आ गया है नाइंता उसमें केतू ने उसकी विश्यस पूरी करनी है राओं कि केतू अपने सारे जितने भी फादर या गुरू या बड़े जो एल्डर्स है उनका जो कहा है उनकी जो आगया है उसको वो कट करता है जब 9th house में केतु होता है because उसको राओं की विशिस पूरी करनी है ठीक है? एल्डर जो केते हैं कि नहीं यह गलत है ऐसे लोग सत मत उटो मैटो ये चीज़ें मत खाओ, यहां मत जाओ, ये मत करो but because of the K2 ट्रांसेटिंग इन the 9th house और उसको विशिस पूरी करनी है राओं की, तो वो just ignore आप कुछ भी कहिए, मुझे तो राओं ने कमांड दे दिया मुझे उसके विशिस पूरी करनी है वो चाहेगा जिन दोस्तों का घूमेगा चाहेगा जो पीएगा, खाएगा, घूमेगा ड़सन बंटर इस समय केतू बहुत ज्यादा अगेस्ट चलता है अपनी जो उनके परंपराओं के या अनुशासन जो या उनके जो फादर या फादर फिगर्स के बनाई हुए जो तो ने करेटेरिया है दूस और डोंस के बीच में बन केतू उसको कट करता है बहुत ज्यादा साफ में लीकर नहीं रखक ठीक है उसके अलावा इस सब्सक्राइब बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा एफ'RED also किसमत को कट करत त Elliot रहो साइन किसमत को भी कॉट करतую किसमस बहुत देना एफर्ट कौन लगा रहा हुरा रहो लगा सारी इतीब इनरजी है। सारी फोर्सेश के पास होता है儿. इसलिए वह पर से कट करदा रार चीजा को. भगवान की बनेवी चीजें, धार्म, अधार्म, यह नहीं करना चाहिए, यह नहीं होना चाहिए इसको करने से बुरही है, अच्छा ही है, बुरही है बेसे एसे इंसान को अपनी बैंक वर नी है, और इस से को निए बैस अर्थाशेत्र को या है , इसनी को पीमिle इंखे इस इंसान को बैस कोरी pegar फूर में सबीज़ होब बैस के लिए बैसमट report आफ ऐसे लिए इसको बैस ये इसबब जहिए। बखेंगी में बहुत हैं तो कांड़ सफ़क्रावल कोई जब स्पूर्ट कोईब सो उसको उसे कोई मतलब नहीं।On सब्सक्राइमा कि बौडी नरफ होता है तरीवे पांड़ गय। एक क्रेजी वाली इस्तिती रहती है, कि मैं बहुत कुप सुरत दिखू, बहुत अच्छा दिखता हूँ, इस तरह की चुज़ें, के तो एर्टाउस में है, एर्टाउस में कटो रहा है, कैसे, हमारी जो परंपरा है, उसे अगेंस्ट रहू काम कर रहा है, सेकेंड आउस के तो एर्टाउस में है, कोई डीप थिंकिंग नहीं है, सोच समझना नहीं है, अपनी जो एक परंपराय चली, उसे अगेंस्ट राम करना है, सेकेंड आउस में या हूँ है, तो इस ताइप में इंसान ज्या करता है, ऐसी चीज़ें खाना शुरू कर देता है, अगर वेज या है, या हूँ है, लेकि जड़ो को कट कर रहा है, क्योंकि राहू की विषज है, कि मुझे इस लाइफ में मेटल से जूबी चीज़े है, उनको भोगना है, नमबर वन भोगने वाला होता है, सिसमय से के राहू होता है, अगर या सोरों की बात करेंगी है, ठीक है, और के उन सब को कट करेगा, no deep thinking, no isolation, no विचारना, no research करना, सही गलत को सोचना, food habit को लेकर के, यह हमारे पूरवच क्या कह गए, उनको देखना, transform करना, nothing transform, वह transformation नहीं है, मुझे जो चाहिए वो चहिए बात कता है, केतु के सारी जो भी forces हैं, उसके अलावा जो धन जो रुका हुआ है, उत्रादिकारी जो बना रखता है, या फिर गड़ावा धन है, विल वसीयत है, उन सब को एकटा करके केतु किसको देता है, राहू को, क्योंकि राहू को अपना bank बनना है, second house में, ठीक है, इसलिए राहू जीन है, बात करते हूं, मैं फाइनली पाइसेज वालों की, आपके राहू ट्रांसेट करने हैं सब 1st house में, जब ये 1st house में राहू आता है, ऐसा इंसान, बहुत ज्यादा शड़ी अंतर के साथ में, या एक उतर है कि किसी में करेगा, उधेर मुन या बना लेगा, कुछ भी आपके राहू से केतु है, अपने पार्कार की है, सामने जितने भी लोग है, उन सब को सिर्व यूज करता है, मेरे लिए लेकर आप, क्योंकि 1st house में राहू आगया है, दिमाग में बैड़ी है, राहू आगया है, मुह खोल करके, दफ, I want something को निगल जाता है, सारी दुनिय ठीक है, और राहू क्या कर रहा है, राहू 1st house में आपके दिमाग में इतना इल्यूजन, इमेजिनेशन, एक होता है कि ड्रीम सब कंप्लीट कर लेना चाहिए, उसके लिए वो चाहिए कैसी भी कीमत चुका है, उसको को फरक नहीं पड़ता है, चाहिए उसका पार्णर मर ज अचिन इनशन पे चला गया, मेरा ड्रीम तो पार्णर को दूसरा है, एक इल्यूजन में रहता है, शर्यंतर करता है, बहुत राजरीत है कि होता है, बहुत बढ़ा, वो अपने दिमाग को इतना चला करके सारी दुनिया को अपने वश्मे करने की शमता रखता है, और सारी पर दूसरों के पास कोई चीज पसंद नहीं किसी के पास कोई चीज होगी वह उसे रती आएगा किसी में तरह से आएगा हस के रोक एसा इंसान शौफ करता है कि बहुत दुखी है परिशान है और इंटरनली दिया वेरी बिग आइकन से पॉलिटिक्स जो होती ने चलाने वारे लोग होते हैं वह है बीकिस पॉलिटिशन एकन से फिर्स्ट आउस कर रहा हूं उसके चाहला कि सुलिक्स है वह कब आपको रहा है मैंघ कि अधू करे है कि आपको अपको रहा है होतों कчи बूह पंस चीजने हुऊ होते हैं और जाला और देंटर ग। होहरा इस बंसे क्या है कितु तो राहूं को आ यह कोई पार्टनर होगा वो सिम्सको फुलफिल करने के लिए दौरता ही रहेगा मुझे भेस्ट घाना झाई राओ पए हो यह कंई खाने जा रहा रहा है मुझे फाल अवरेंडेट कपडा चाहिए मिले कुछी कढई गां she great मुझे सारे मेंटर से चीजी चाहिए और के तु दोड़े जाएगा उसके एसा इंसान बहुत जादा अपने पार्टनर को मिश्यूस करता है डिवोर्स देने की दंखी रेता है हमेशा ये शो करता है कि मैं बैस हो और तुम इससे बहुत ज़दा रीचे हो ठीक है दुनिया को तुम इस तरह से रूस करता है बहुत दाखने बहुत बहुत उठा के लगए इस इंसान बहुत बड़े गेम भी बहुत अच्छा गेम में जीतते है दिमाग वाले गेम में असके पार्टन को पता है इसारी फोर्स उसको फुल प्ल्फिल करने लिए लगा जी लगा जी जी केतु का उसमन जब 7th house में केतु होता है तो अपना आपको भूल जाता है उसका पूरा जो फोर्स एया एनर्जी कहा लग रही है राहू को की विशिस पूरी करने के लिए जो की 1st house में बैटा हुआ ठीक है पूरा ही connection बन गया है तो ये राहू की जो और केतु की जो relations है एक द जो पूरी जो पूरी बाड़ी यो बंड़ता है तो ये एक्ट हमारी जिंदगी में डालते हैं और इसके लिए रिमेडी यो बताना चाहते हूं मैं रहू और केतु की दौनों की हो है सबस्टे बड़े डिजिजन अपनी लाइप में जब आप लेते हैं तो उसके लिए बह है कि राहू होता ही ऐसा है लेकिन जब भी हम को नय बड़ा डिजन ले नय डिजन ले किसी भी तरीके का चाहिए जौब का हो बिजनस का हो पार्टनर्स का हो उन सब चीज़ों को थोड़ा आपको सोच समझ करें आगे बढ़े जल्दी वाजी में या बहुत ज़दा सदन के है हर चीज़ पड़ा पड़ा तुरंथ से उस चीज़ का आप ध्यान करके डिजन लेना चाहिए इस चीज़ से आप पंट्रोल कर सकते हैं राहू के डिजार्स को मेरे बहुत चोड़ा से बड़ा सा वीडियो था वर्दा राहू की तो ट्रांसिटिंग और की वाचिंग मैं आप अपलब से चीज़ा जये ओ से आप प्यान कर देख प्यान कर दोडिय।